प्रश्ण एक सिम को हिंदी में क्या कहते हैं? A. पहचान इकाई पता. B. कार्ड. C. इकाई वस्तू. D. कार्य पता. सही जवाब होगा option A. पहचान इकाई पता. प्रश्ण दो लिप्स्टिक को हिंदी में क्या कहते हैं? A. रचनी. B. यानस्वरू प्यंत्र. C. सुर्खी. D. कुमुदिनी. सही जवाब होगा option C. सुर्खी. प्रश्ण तीन लिव को हिंदी में क्या कहते हैं? A. सुर्खी. B. कुमुदिनी. C. गनक. D. जिगर. सही जवाब होगा option D. जिगर. प्रश्ण चार रोटी को हिंदी में क्या कहते हैं? A. चपाती. B. वस्तू. C. गोल-गोल. D. कुमुदिनी. सही जवाब होगा option A. चपाती. प्रश्ण पाच ट्रेन को हिंदी में क्या कहते हैं? A. रेलगारी. B. लोहपद गामिनी. C. वाहन. D. डिब्बा. सही जवाब होगा option B. लोहपद गामिनी. प्रश्ण 6. उनिफॉर्म को हिंदी में क्या कहते हैं? A. ड्रेस. B. वस्त्र. C. वर्दी. D. कोटी. सही जवाब होगा option C. वर्दी. प्रश्ण 7. मोबाइल को हिंदी में क्या कहते हैं? A. संचार माध्यम. B. टेलीफोन. C. यंत्र. D. दूर्भाष यंत्र. सही जवाब होगा option D. दूर्भाष यंत्र. प्रश्ण 8. मीडिया को हिंदी में क्या कहते हैं? A. दूरभाष यंत्र. B. संचार माध्यम. C. लोहपद गामिनी. D. यानस्वरूप यंत्र. सही जवाब होगा option B. संचार माध्यम. प्रश्ण 9. मेट्रिक को हिंदी में क्या कहते हैं? A. हाइस्कूल पास. B. इंटरमीडियर. C. सनातक. D. विग्यान सनातक. सही जवाब होगा option A. हाइस्कूल पास. सही जवाब होगा option D. प्रतियोगिता का खेल.